हेलो प्रेंड्स कैसे हैं आप लोग आई होगा आप सब ठीक होंगे आज हम फिर हादिर है एक न्यू रैसिपी के साथ बहुत अच्छी रैसिपी आप लोगो जरूर पसंद आईगी ने आई डाल दिया एक नॉर्मल छोटा चाय का कब जितना उसमें हम जीरा डाल देंगे हाफ टी स्पून इसे क्रैकल होने देते हैं जीरा क्रैकल हो चुका है अब यह एक मीडियम साइज प्यास थी बिल्कुल बारिक चॉप कर लिया है हमने हैंड चॉपर में इतना बारिक हम चॉप करेंगे प्याज और टमाटर इतना ही हमारी जल्दी गिरेवी बन जाएगी प् चॉटे टमाटर ले लिये थे इनको भी हमने हैंड चॉपर में चॉप कर लिया है एक टी स्पून अद्रग पेस डाला एक टी स्पून लेजन पेस थोड़ा साथ कर लेंगे अब बागी के मसाले डाल वन फो टी स्पून काली मिर्स डाल दिये कुटी हुई हाफ टी स्पून वाइट विनेगर डालेंगे मिक्स कर देंगे अच्छी कर देंगे तीन अंडे ले लिये हैं रफ्ली बीड कर लेंगे फ्लेम लो करके हम थोड़ा थोड़ा करके अंडो को थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और जल्दी जल्दी चमचा स्टेर कर देंगे जल्दी पास्ते को डाल दिया है ग्रीन चिली नहीं डाल देना अच्छा है थाइसो ग्राम पास्ता है हमने बॉइल लिया नमक डाला और पास्ता को हमने उबाल लिया इसको 85% कुक कर लिया 85 तो यह पूरा तूट नहीं पाता है अगर यह बहुत ज्यादा गला लेंगे 100% तो यह सब पास्ता को इसमें डालके मिक्स कर देंगे अच्छी तरह हमने इसमें नमक डाला ढ़ते हैं अच्छी तरह सकते हैं लेकिन इसे हमने पूरा खोल कर पगाया है पास्ता रेडी हो चुका है अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो प्लीस सबस्क्राइब कीजिये लाईक करते हैं इसको डिश आउट थोड़े से हरा धनिया से गार्निश कर देते हैं यहां पास फ्रोजन हरा धनिया है चीस का पीस ले लिया है अब बच्चों की निए बनाया है तो इसमें कैजब जरूर होनी चाहिए यह हमारा चाइनीज स्टाइल पास्ता बनके रेडी है आप भी इसको जरूर ट्राइ कीजे पसंद आएगी आपको यह डिश बहुत फिर मिलते हैं एक निव रेसिपी के साथ तब तक कि निव बाए